Okay students, welcome to SP Smart hybrid schooling system. बच्चे लास्ट वीडियो में हमने HYDROCARBON चैप्टर का प्रॉब्लम 13.8 तक डिस्कस कर लिया था, 8 क्वेश्चंस। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं, नाइन्थ क्वेश्चन। इसमें है write structures and IUPAC name. पहले स्ट्रक्चर लिखना है, उसके बाद आईयूपीएसी नेम भी लिखना है of different structural isomers of alkene corresponding to C five H ten. वैसे इसमें तो बोल दिया है अल्कीन है तो एक डबल बॉन्ड होगा, अगर नहीं भी बोला जाता तो हमने बताया था आपको डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट से हम बता सकते हैं कितने डबल बॉन्ड होंगे। तो डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट क्या होगा, टू इंटू कार्बन, कार्बन फाइव है, प्लस टू, ठीक है ना, plus N plus P, N और पी है नहीं, एन का मतलब है ट्राइवेलेंट, पी का मतलब है पेंटावैलेंट, माइनस एच, एच है टेन, माइनस एक्स हेलोजन या मोनोवैलेंट नहीं है छोड़ देंगे, और डाइवैलेंट को हम लोग लेते नहीं है, डिवाइडेड बाय टू। तो इसका अनसेचुरेशन फैक्टर या डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट एक ही चीज़ होता है दोनों, वन आया। डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट का मतलब है इसके पास एक पाई बॉन्ड होगा या एक रिंग होगा, क्योंकि डी बी ए की वैल्यू वन आई है, ठीक है। तो अब इसमें क्वेश्चन में ही बोल दिया अल्कीन है, मतलब हम लोग साइक्लिक तो लेंगे नहीं, क्योंकि साइक्लिक लेंगे तो वो साइक्लो अल्केन बन जाएगा, और क्वेश्चन में बोला गया ये अल्कीन है। तो फाइव कार्बन का चेन होगा, one two three four five, और इसमें वन जो है पाई बॉन्ड होगा, तो एक पाई बॉन्ड यहाँ लगा दिया, तो बाकी बॉन्ड क्या लगाना पड़ेगा हमें, सिंगल बॉन्ड लगाना पड़ेगा। अब देखो यहाँ पे वन बॉन्ड बन गए, बन गए तो थ्री बचे, तो थ्री हाइड्रोजन एटम, यहाँ टू हो गए तो टू हाइड्रोजन एटम, यहाँ भी टू हो गया टू हाइड्रोजन एटम, थ्री हो गया वन हाइड्रोजन, टू हो गया तो टू हाइड्रोजन एटम। यही इसका स्ट्रक्चर होगा। तो फर्स्ट स्ट्रक्चर तो यही बन सकता है। अब इसका आईयूपीएसी नेम लिखना है, डबल बॉन्ड को लिस्ट पोजीशन देना है, one two three four five, five carbon का चेन है तो फाइव को क्या लिखते हैं, पेंट, फर्स्ट कार्बन पे डबल बॉन्ड है तो वन इन, ठीक है ना। अकॉर्डिंग टू न्यू रूल तो यही लिखेंगे, वैसे ओल्ड रूल से हम लोग इसको वन पेंटीन भी लिख सकते थे, ठीक है। तो अभी हम लोग ऐसे लिखेंगे, root word then locant then suffix. Root word इसका पेंट हो गया, लोकेंट वन, सफिक्स इन, क्योंकि डबल बॉन्ड है इसमें। अब सेकेंड क्या स्ट्रक्चर बन सकता है, फाइव कार्बन का तो एक ही स्ट्रक्चर बन सकता है, अब ये बन सकता है। अब दूसरा फाइव कार्बन में एक और बना सकते हैं, पोजिशनल आइसोमर, अगर डबल बॉन्ड का पोजीशन चेंज कर दें। अभी हमने दो तीन चार पाँच कार्बन यहाँ पे डबल बॉन्ड लगाया था, यहाँ पे भी डबल बॉन्ड लगा सकते हैं, तो यहाँ पे लगाया तो क्या हो जाएगा, सेकेंड कार्बन पे हो गया ना टू थ्री फोर फाइव, पहले वन इन था अब टू इन आएगा। अगर यहाँ लगाते डबल बॉन्ड तो राइट साइड से नंबरिंग करते तो टू ही हो जाता। तो अब इसके बाद फाइव का दूसरा आइसोमर नहीं बनेगा। अब इसमें बाकी सारे सिंगल बॉन्ड कर देते हैं तो क्या हो जाएंगे हमारे पास, वन बॉन्ड है, three hydrogen, one hydrogen, one hydrogen, two hydrogen, three hydrogen. तो इसका आईयूपीएसी नेम हो जाएगा हमारे पास पेंट टू इन, ठीक है, दो स्ट्रक्चर बन गया। अब थर्ड स्ट्रक्चर जो है हमें फोर कार्बन का चेन बनाना पड़ेगा, क्योंकि फाइव कार्बन में इसके अलावा और कोई पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि आगे अगर बढ़ाएंगे तो जैसा हमने बताया उसमें सेकंड पे ही आ जाएगा। तो फोर कार्बन का हम लोग चेन ले लेते हैं। फोर कार्बन के चेन में एक डबल बॉन्ड ले लेते हैं। मान लो यहाँ पे डबल बॉन्ड लिया, तो अब एक सब्सटीट्यूएंट लगाना पड़ेगा हमें। एक सब्सटीट्यूएंट मान लो यहाँ पे लगा देते हैं एक कार्बन का, तो यहाँ पे थ्री हाइड्रोजन होगा, बाकी सारे सिंगल कर लो। थ्री हाइड्रोजन, यहाँ पे थ्री बॉन्ड है, one hydrogen, three bond, one hydrogen, two hydrogen. इसका आईयूपीएसी नेम क्या होगा, वन टू थ्री फोर। ये सब्सटीट्यूएंट हो गया थर्ड कार्बन पे, तो थ्री मिथाइल, फोर का चेन है तो फोर के लिए रूट वर्ड ब्यूट होता है, वन पे इन है, three methyl but one ene, तीन तो ये बन गया। अब चार कार्बन में और स्ट्रक्चर पॉसिबल है, जो ये मिथाइल सब्सटीट्यूएंट लगाया है हम लोग इसके बदले यहाँ भी लगा सकते हैं। अब बोलोगे फर्स्ट और फोर्थ पे नहीं लगाएंगे, क्योंकि फर्स्ट और फोर्थ पे लगाएंगे तो चेन ही फाइव का हो जाएगा। तो अब इसको हम लोग क्या करते हैं, नेक्स्ट चेंज करते हैं फोर्थ स्ट्रक्चर में मिथाइल ग्रुप को। तो सी एच थ्री, मिथाइल यहाँ से हटाओगे तो सी एच टू हो जाएगा, यहाँ पे सी एच थ्री, एक पॉसिबिलिटी ये है हमारे पास, ठीक है। तो अब इसकी नंबरिंग करो, वन टू थ्री फोर। अब इसमें क्या हो गया, टू पे मिथाइल आ गया, तो टू मिथाइल, फोर कार्बन है तो ब्यूट वन इन, इस तरह से इसका करेंगे तो फोर में एक ये बन गया। अब एक और पॉसिबिलिटी है फोर में, जो हमारा ये डबल बॉन्ड है इसी को इधर शिफ्ट कर दें, या इसको करें या इसको करें, दोनों से सेम ही बचेगा। अगर इसको इधर करेंगे तो लेफ्ट से नंबरिंग करेंगे, इसको इधर करेंगे तो राइट से नंबरिंग करेंगे, दोनों में कोई फ़र्क हमें नहीं पड़ने वाला है, सेम होगा। तो सी एच थ्री मान लो यहीं से करते हैं, इसको इधर कर लेते हैं, तो क्या आ जाएगा, C H double bond C, C H three, यहाँ भी सी एच थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो अब इसका नंबरिंग करना पड़ेगा हमें, लॉन्गेस्ट चेन बनाते हैं, वन टू थ्री फोर। तो क्या हो गया, सेकेंड कार्बन पे सब्सटीट्यूएंट हो गया मिथाइल, टू मिथाइल, फोर का चेन है तो ब्यूट टू इन, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो ये टेन नंबर क्वेश्चन है, इसमें बोला गया है draw cis and trans isomer of the following compounds, also write their IUPAC name. तो सिस और ट्रांस जो है डबल बॉन्ड के अबाउट देखेंगे हम लोग। तो फर्स्ट क्वेश्चन में देखो, कार्बन और कार्बन के बीच डबल बॉन्ड होगा। सिस कब होगा, जब दोनों हाइड्रोजन एटम जो सेम ग्रुप है, जैसे कि इसमें हाइड्रोजन है दोनों के साथ सेम साइड हो, दूसरा क्लोरीन है सेम साइड हो, सेम एटम या सेम ग्रुप सेम साइड होगा डबल बॉन्ड के अबाउट, तो इसे बोलेंगे सिस। और ट्रांस इसका क्या बनेगा, जब ये अक्रॉस हो जाए, एक हाइड्रो, इसका हाइड्रोजन अगर इधर है तो इसका हाइड्रोजन इस साइड आ जाएगा, डायगनली हो जाएगा, अक्रॉस, क्लोरीन इधर हो जाएगा। या बोल सकते हो एक को फिक्स करो दूसरे को रोटेट कर दो तो ये ट्रांस बन जाएगा। तो ये सिस हो गया और ये ट्रांस हो जाएगा। आईयूपीएसी नेम सेम होगा दोनों का क्योंकि चेन सेम बनेगा। दो कार्बन का चेन है तो वन और टू, तो एक क्लोरीन वन पे है दूसरा क्लोरीन टू पे है, तो वन टू डाई क्लोरो एक ही कार्बन है इसलिए पोजीशन बताने की ज़रूरत नहीं है डबल बॉन्ड की, इथीन लिख देते हैं। तो इसका भी नेम तो वही रहेगा, ट्रांस वन टू डाइक्लोरो इथीन, ये इसका आईयूपीएसी नेम हो जाएगा। ठीक है, अब दूसरा जो है हमारा C two H five C C H three double bond C C H three C two H five. तो कार्बन और कार्बन में डबल बॉन्ड, दो मिथाइल है, एक मिथाइल इस कार्बन में, एक इस कार्बन में, दूसरा एक इसमें इथाइल है, एक इथाइल है। तो मिथाइल और इथाइल सेम साइड आएगा तो सिस और डायगोनली आएगा तो ट्रांस। कार्बन और कार्बन में डबल बॉन्ड, दोनों मिथाइल अगर सेम साइड आ गया, जैसे ये हमने बनाया इथाइल, इथाइल को मैं अलग कर देता हूँ, नंबरिंग में ठीक रहेगा, ये ethyl C H two C H three, तो ये हमारा हो गया सिस फॉर्म। ठीक है, अब इसी को अगर हम लोग अक्रॉस कर दे तो बन जाएगा ट्रांस, मिथाइल मिथाइल अक्रॉस हो गया, ethyl C H two C H three, इधर भी C H two C H three, तो ये ट्रांस हो गया। ठीक है, वाला चेन ले लेते हैं, डबल बॉन्ड का पोजीशन थ्री हो जाएगा, तो नंबरिंग कर लो one two three four five six, तो क्या हो गया सिस, सिक्स का चेन है और ये दोनों अब क्या बन गया इसके लिए सब्सटीट्यूएंट, एक थ्री पे और एक फोर पे, तो थ्री फोर डाई मिथाइल, सिक्स का चेन है तो हेक्स थ्री इन। ठीक है, सिमिलरली इसका भी आईयूपीएसी नेम तो सेम रहेगा, देखो नंबरिंग करके one two three four five six, तो थ्री और फोर पे देखो दोनों में सब्सटीट्यूएंट है, तो थ्री फोर डाई मिथाइल, सिक्स का चेन है तो हेक्स, थर्ड कार्बन पे इन है थ्री इन, तो इसका हम लोग इस तरह से आईयूपीएसी नेम भी लिख सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट एलेवेंथ क्वेश्चन में है which of the following compound will show cis trans isomerism. Cis trans isomerism का मतलब है ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, इस फोर में से कौन कौन सा शो करेगा। तो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म में हमने बताया था स्टीरियो सेंटर होना चाहिए, डबल बॉन्ड होना चाहिए कार्बन और कार्बन के बीच में, या रिंग के साथ भी होता है कभी कभी, तो डबल बॉन्ड होना चाहिए। और जो कार्बन डबल बॉन्ड से जुड़े हुए हैं दोनों कार्बन, दोनों कार्बन के साथ दो दो ग्रुप होने चाहिए और दोनों ग्रुप डिफरेंट होने चाहिए। तो फर्स्ट में देखो कार्बन के साथ दो मिथाइल है, तो दो मिथाइल दोनों तो सेम हो गया, ये डिफरेंट तो हुआ नहीं, इधर डिफरेंट है एच और इथाइल है, लेकिन जो ये वाला है उसमें दोनों ग्रुप सेम है मिथाइल, तो ये ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म नहीं देगा। यहाँ भी देखो सी एच टू है, तो सी के साथ दो हाइड्रोजन, दोनों ग्रुप सेम हो गया, इधर भी सेम हो गया, तो ये भी ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म नहीं देगा। जो तीसरा है सी के साथ एक हाइड्रोजन है, एक C six H five phenyl है, अलग अलग ग्रुप है। दूसरा डबल बॉन्ड कार्बन के साथ एक हाइड्रोजन है, एक मिथाइल है, तो ये दोनों ग्रुप भी डिफरेंट है, ये दोनों ग्रुप भी डिफरेंट है, तो ये देगा।
नेक्स्ट जो है कार्बन के साथ देखो फोर्थ में एक हाइड्रोजन है, एक मिथाइल है। दूसरा कार्बन के साथ एक क्लोरीन है, एक मिथाइल है। तो इधर भी दोनों ग्रुप देखो डिफरेंट है, इस कार्बन के भी दोनों ग्रुप डिफरेंट है, तो ये ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म देगा। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। ट्वेल्थ क्वेश्चन करने जा रहे हैं। Write IUPAC name of the products obtained by addition reaction of H B R to hex one ene. Hex one ene जो है अनसिमेट्रिकल एल्कीन है, इसमें हमें एच बी आर का एडिशन करना है। ठीक है, तो एच बी आर का एडिशन दो टाइप से होता है, एक होता है मार्कोनिकोव, एक होता है एंटी मार्कोनिकोव। क्योंकि हेक्स वन इन अनसिमेट्रिकल है तो या तो मार्कोनिकोव देगा या तो एंटी मार्कोनिकोव। तो जब पेरोक्साइड यूज करेंगे तो वो होगा एंटी मार्कोनिकोव, जिसे पेरोक्साइड इफेक्ट या खरास इफेक्ट बोलते हैं, और जब पेरोक्साइड यूज नहीं करेंगे तो वो होगा मार्कोनिकोव एडिशन। तो फर्स्ट पार्ट में है एब्सेंस ऑफ पेरोक्साइड, तो ये मार्कोनिकोव एडिशन होगा। सेकेंड है in the presence of peroxide, तो प्रेजेंस में एंटी मार्कोनिकोव एडिशन होगा या इसे ही पेरोक्साइड इफेक्ट बोलते हैं हम लोग। ठीक है, तो हमारे पास हेक्स वन इन है। हेक्स वन इन में क्या होगा, कार्बन के साथ फर्स्ट कार्बन पे ही डबल बॉन्ड हो जाएगा और दो कार्बन हो गया, फोर कार्बन का और आएगा थ्री फोर फाइव सिक्स, तो हेक्स वन इन हो गया, one two three four five six carbon है, फर्स्ट पे डबल बॉन्ड है। एच बी आर का एडिशन कर रहे हैं और इसमें हमने पेरोक्साइड नहीं डाला, नो पेरोक्साइड, तो इसमें क्या होगा, मार्कोनिकोव एडिशन। तो मार्कोनिकोव एडिशन क्या बोलता है, negative part of addendum adds to that carbon which has less number of hydrogen. तो डबल बॉन्डेड कार्बन में निगेटिव पार्ट, इसका निगेटिव पार्ट हो जाएगा बी आर माइनस, यहाँ पे आएगा क्योंकि यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू हाइड्रोजन है और हाइड्रोजन यहाँ पे ऐड होगा, तो C H three single bond C H two, अब कितने हैं, सी एच टू थ्री और हैं, वन टू थ्री और एक सी एच थ्री। ठीक है, और सॉरी यहाँ पे तो बी आर हमने लगाया नहीं, सी एच के साथ क्या आ जाएगा, बी आर. ठीक है, अब देखो इसका I P S C name क्या हो जाएगा, इधर सब्सटीट्यूएंट जो है बी आर, इसको फंक्शनल ग्रुप भी बोल सकते हो, नज़दीक है तो नंबरिंग यहीं से करेंगे, one two three four five six, तो क्या हो गया, टू ब्रोमो सिक्स कार्बन है तो हेक्सेन, टू ब्रोमो हेक्सेन। और जब हम लोग इसमें क्या करें, पेरोक्साइड यूज करें तो मार्कोनिकोव एडिशन होगा, इसका just opposite, sorry anti Markovnikov होगा, इसका जस्ट अपोजिट। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, C H two double bond C H C H two C H two, एक दो तीन चार कार्बन हो गया, फिफ्थ सिक्स्थ। अब इसमें एच बी आर का एडिशन करना है in the presence of peroxide, तो परोक्साइड के प्रेजेंस में एंटी मार्कोनिकोव एडिशन होगा। Negative part of addendum adds to that carbon which has more number of hydrogen. यहाँ पे बी आर और यहाँ पे एच, तो सी एच टू, यहाँ पे बी आर आ जाएगा और यहाँ पे एच आ जाएगा, C H two, C H two, C H two, C H two, C एक दो तीन चार पाँच छः। अब इसका नंबरिंग करोगे one two three four five six, तो क्या हो गया वन ब्रोमो सिक्स कार्बन है तो हेक्सेन। ठीक है, अब हम लोग नेक्स्ट थर्टीन क्वेश्चन लेंगे। तो नेक्स्ट जो थर्टीन क्वेश्चन है इसमें है write structures of different isomer corresponding to fifth member of alkyne series. तो अल्काइन का फर्स्ट मेंबर क्या होता है, ethyne, C H triple bond C H. Second क्या होगा, सी एच टू ऐड कर देंगे तो C H triple bond C C H three. ठीक है, इसी तरह मतलब फर्स्ट मेंबर में दो कार्बन है तो सेकंड में आ गया, ये फर्स्ट मेंबर है, सेकंड में दो, फर्स्ट में दो है, सेकंड में तीन है, थर्ड में चार कार्बन, फोर्थ में पाँच कार्बन, फिफ्थ में सिक्स कार्बन, मतलब हेक्साइन होगा। जो फिफ्थ मेंबर होगा अल्काइन होमोलोगस सीरीज का वो जो है हेक्साइन होगा। अब बोला है also write IUPAC name of all the isomers, hexyne के सारे आइसोमर्स बनाने हैं। What type of isomerism is exhibited by different pair of isomers. तो देखो इसको मैं बनाने से अच्छा हमने सिक्स कार्बन का चेन लेंगे, फर्स्ट बॉन्ड पे, फर्स्ट कार्बन पे ट्रिपल बॉन्ड रखेंगे तो hex one yne, second carbon पे रख सकते हैं hex two yne, third carbon पे रख सकते हैं थ्री आइन, तीन तो यही बन गया। और ये तीनों जो है कौन सा होगा, पोजीशन चेंज हो रहा है ट्रिपल बॉन्ड का, इसीलिए इसे क्या बोलेंगे, पोजिशनल आइसोमर। ठीक है, अब नेक्स्ट देखो, अब इसको अगर इधर करेंगे तो नंबरिंग राइट से कर देते फिर वो टू पे आ जाता, तो टू वाला तो हमने ऊपर ले ही लिया, इसीलिए अब आगे शिफ्ट इसे नहीं कर सकते। अब फोर कार्बन का चेन लिया, सॉरी सिक्स के बाद फाइव कार्बन का चेन लिया, one two three four five, और एक मिथाइल यहाँ पे लगा दिया। तो देखो नंबरिंग करेंगे one two three four five, three methyl pent one yne. अब देखो सब्सटीट्यूएंट को आगे शिफ्ट कर दिया तो क्या हो जाएगा, four methyl pent one yne. इसमें भी सब्सटीट्यूएंट का पोजीशन चेंज हो रहा है तो ये क्या हो गया, पोजिशनल आइसोमर। ठीक है, तो यहाँ पे देखो डबल बॉन्ड का पोजीशन चेंज हो गया, पोजिशनल आइसोमर। और ये जो पहले वाला था ये तीनों आपस में पोजिशनल है, पोजिशनल है, लेकिन ये और ये आपस में क्या है, चेन आइसोमर, क्योंकि इसमें सिक्स का चेंज था, इसमें फाइव का चेन आ गया। अब एक फोर वाला बनेगा, फोर वाले पे दो हमारे क्या लग जाएंगे सब्सटीट्यूएंट, क्योंकि सिक्स कार्बन है, फोर दो मिथाइल लगा दिया, एक ट्रिपल बॉन्ड लगा दिया, तो three three dimethyl but one yne. ठीक है, तो इसके हमारे बन गए ये सारे आइसोमर्स बन गए जो पोजिशनल और चेन आइसोमेरिज्म है हमारे में। तो वही लिखा है positional and chain isomerism shown between, ये कट गया इधर, डिफरेंट पेयर्स।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं फोर्टीन। तो ये क्वेश्चन जो है ये कन्वर्जन का क्वेश्चन है। हमें बोला गया है इथेनोइक एसिड को बेंजीन बनाना है। तो इथेनोइक एसिड में तो दो कार्बन है, डायरेक्ट बेंजीन बनाने का कोई रूल नहीं है, इथेनोइक एसिड से कोई रिएक्शन भी नहीं है। और बेंजीन हम लोग इथाइन से बना सकते हैं। अगर इथेनोइक एसिड को हम इथाइन में कन्वर्ट करें तो बेंजीन बन जाएगा, ठीक है, क्योंकि इथाइन का अगर हम लोग पॉलीमराइजेशन करें रेड हॉट कॉपर या आयरन ट्यूब से 873 केल्विन पे तो वो बेंजीन बन जाता है। तो इथेनोइक एसिड को हम पहले बेंजीन इथाइन में कन्वर्ट करेंगे तब बेंजीन बनेगा। तो हमारा इथेनोइक एसिड है, इथेनोइक एसिड को हम लोग इथाइन में डायरेक्ट कन्वर्ट करने के लिए भी कोई रिएक्शन नहीं है। वैसे ट्वेल्थ में जाते तो इससे इथेनॉल हम लोग बना लेते, इथेनॉल के डिहाइड्रो डिहाइड्रेशन से एल्किन बना लेते हैं, लेकिन वो हमने अभी एलेवेंथ में पढ़ा नहीं है। तो एलेवेंथ के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसका पहले मीथेन में कन्वर्जन करेंगे। मीथेन में कन्वर्जन करने के लिए इसको हमें सॉल्ट बनाना पड़ेगा, सोडियम या potassium salt of carboxylic acid. तो इसमें N A O H aqueous डाल दिया तो एसिड बेस रिएक्शन होगा, वाटर एलिमिनेट हो जाएगा ओ एच एच, और ये क्या बनाएगा, सोडियम एसीटेट, ठीक है। अब इसमें सोडा लाइम डाल देंगे, mixture of N A O H and K O H, soda lime. Soda lime के साथ हीट करेंगे तो एक कम कार्बन का अल्केन बनेगा मीथेन, और यहाँ से N A two C O three बाहर निकल जाएगा। अब मीथेन का हेलोजिनेशन कर देंगे, हेलोजिनेशन कर देते हैं क्लोरीन और सनलाइट के साथ, तो क्या होगा, एच सी एल बाहर निकल जाएगा और ये क्लोरोमीथेन बन जाएगा। अब क्लोरोमीथेन से हम लोग इथेन बना सकते हैं, कैसे, ऊर्ज रिएक्शन करके बना सकते हैं। तो क्लोरोमीथेन का ऊर्ज रिएक्शन कर दो। ऊर्ज रिएक्शन कैसे करते हैं, सोडियम के साथ हीट करते हैं ड्राई ईथर के प्रेजेंस में, तो इसे क्या बोलेंगे, ऊर्ज रिएक्शन। तो ये क्या बनाएगा, दो कार्बन का इथेन बन जाएगा, ठीक है। अब इथेन का हेलोजिनेशन कर दो। हेलोजिनेशन कैसे करेंगे, सी एल टू सनलाइट, तो क्या बन जाएगा, क्लोरोइथेन। ये बन जाएगा क्लोरोइथेन। यहाँ से एच सी एल बाहर निकलेगा, यहाँ पे एन ए सी एल बाहर निकलेगा, ठीक है। एच सी एल है ये बाहर निकल रहा है। अब क्लोरोइथेन से हमें अल्काइन बनाना है, तो पहले इससे हम लोग क्या करेंगे, अल्कीन बना लेते हैं। तो अल्कीन बनाने के लिए इसमें क्या डाल देंगे, एल्कोहलिक के ओ एच, तो ये एलिमिनेशन करेगा, के सी एल और वाटर एलिमिनेट करेगा और डबल बॉन्ड बना लेगा, ठीक है। अभी भी इथीन बना, इथाइन नहीं बना हमें। और ये बनाने के लिए ट्वेल्थ का इसके बाद नया रूल, नया तरीका एक और बताऊंगा, जिसमें ट्वेल्थ के डायरेक्ट रिएक्शन से भी हम लोग इसे बना सकते हैं अल्कोहल में कन्वर्ट करके, ठीक है। तो ये इथीन बन गया। अब इथीन का हेलोजिनेशन कर दो, एडिशन कर दो हेलोजन का, बी are to का हीट करके, तो इसमें जो है हमारा क्या होगा, ट्रांस एडिशन होगा, एक ब्रोमीन ऊपर और एक ब्रोमीन नीचे ऐड हो जाएगा, ट्रांस एडिशन हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें अल्कोहलिक के ओ एच डाल दो, फिर से हेलो क्या होगा, एलिमिनेशन होगा अल्कोहलिक के ओ एच में एच बी आर, जो कि के ओ एच से के बी आर और वाटर बना लेता है, और ये डबल बॉन्ड बन जाएगा।
C H two double bond C H, एक बी आर बचेगा। अब इसमें या तो अल्कोहलिक के ओ एच डाल दो और उससे अच्छा होता है sodamide, N A N H two डाल देंगे तो क्या बन जाएगा हमारे पास, यहाँ से बी आर, यहाँ से एच बाहर हो जाएगा, H B R, H B R eliminate हो जाएगा और C H triple bond C H. अब इसका पॉलीमराइजेशन कर दो रेड हॉट आयरन ट्यूब या कॉपर ट्यूब से, रेड हॉट आयरन ट्यूब में डालेंगे और हीट करेंगे 873 केल्विन पे, तो ये थ्री एसिटिलीन थ्री इथाइन आपस में कंबाइन करके बेंजीन रिंग हमें बना देगा, ये हमारा बेंजीन बन जाएगा। ठीक है, अब बच्चे इसको अगर छोटा करो तो डायरेक्ट आप इथाइन बना सकते हो यहाँ तक एसिटिक एसिड से। कैसे? तो जो एसिटिक एसिड है बच्चे, इसका अगर हम लोग रिडक्शन कर दें लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ तो ये अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाता है। ये हम लोग एलेवेंथ में नहीं ट्वेल्थ में पढ़ते हैं। ठीक है, अब इस अल्कोहल का डिहाइड्रेशन कर दें, इसमें कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड डाल दें तो ये क्या करता है, वाटर एलिमिनेट करके इथीन बनाता है। ठीक है, तो ये डायरेक्ट इथीन बन जाएगा। अब इसके आगे का प्रोसेस सेम हमने जो देखा है इस तरह से भी हम लोग इसे बना सकते हैं।